खान और आप सबका स्वागत है geokhan यूट्यूब चैनल पे। आज है आपका climatology lecture 6 और आज हम डिस्कस करेंगे relationship between sun and earth. किसके बीच में? sun और earth के बीच का रिलेशन देखने की कोशिश करेंगे, ठीक है। देखो जियोफिजिक्स लेक्चर 2 में मैंने आपको केपलर्स लॉ एक्सप्लेन कर दिए थे और उतनी डिटेल में एक्सप्लेन कर दिया कि किसी भी तरीके का क्वेश्चन अगर उन लॉज से आता है तो आप आराम से कर पाओगे। उसी का थोड़ा सा और एक्सटेंशन अपन क्लाइमेटोलॉजिकल पर्सपेक्टिव में देखते हैं, ठीक है। केपलर्स का फर्स्ट लॉ क्या बोल रहा था कि हमारी जो earth है वो sun के अराउंड रिवॉल्व करती है एक इलिप्टिकल पाथ में। तो वो इलिप्टिकल पाथ को अपन क्या बोलते हैं? Ecliptic plane, plane of ecliptic और प्लेन ऑफ इक्लिप्स या इलिप्टिकल प्लेन सिंपल, ठीक है। इक्लिप्टिक प्लेन जो भी है आप देख लेंगे आराम से, ठीक है। अब के अपने को ये भी पता है कि sun जो है वो एक इनॉर्मस पावर प्लांट है और वो लगातार हीट है वो रेडिएट करता है, ठीक है। और वो जो रेडिएशन है, सोलर रेडिएशन, रेडिएशन अपन यूँ बोल रहे हैं क्योंकि हीट ट्रांसफर करने के कई सारे मेथड होते हैं, उनमें से एक रेडिएशन भी होता है, उसको अपन आने वाले लेक्चर्स में डील करेंगे, ठीक है, डिटेल में डील करेंगे बहुत ज़्यादा। उसमें अपन वीन्स लॉ भी पढ़ेंगे, स्टीफन बोल्ट्जमैन लॉ भी पढ़ेंगे। यहाँ पे आप ये समझो कि सोलर रेडिएशन जो है वो हमारी earth पे पहुँच रही है। अब केपलर्स फर्स्ट लॉ और सेकंड लॉ को अपन ध्यान से अगर देखते हैं तो वहाँ से एक चीज़ अपने को क्लियर कट समझ में आती है कि हमारी जो earth है वो sun के अराउंड इलिप्टिकल पाथ में रिवॉल्व कर रही है, तो उसमें हर पॉइंट पे sun से जो डिस्टेंस है वो अनइक्वल है। और दो ऐसे पॉइंट्स अपने को मिलते हैं कि जहाँ पे earth है वो नियरेस्ट टू द sun होती है और एक पॉइंट ऐसा होता है जब वो फारदेस्ट फ्रॉम द sun होता है, ठीक है। और जब नियरेस्ट टू द sun होती है उस पॉइंट को अपन बोलते हैं पेरीहेलियन पॉइंट, और जब फारदेस्ट होता है उसको अपन बोलते हैं एपीहेलियन पॉइंट। ये तो था अपना जियोफिजिकल पर्सपेक्टिव। नाउ अपने को क्लाइमेटोलॉजिकल पर्सपेक्टिव में अपन को ये देखना है कि ये पेरीहेलियन और एपीहेलियन कंडीशन कब होती है, during the revolution of complete revolution जो अपनी earth रिवॉल्व कर रही है उसके बेसिस पे अपन ने क्या डिफाइन किया था, ईयर डिफाइन किया था। तो ये ईयर में कब होता है, पेरीहेलियन कब होता है और एपीहेलियन कब होता है, तो अपने को देखने को मिलता है कि ये जो पेरीहेलियन की कंडीशन है ये अपने को जनवरी थर्ड देखने को मिलती है, 3 जनवरी को, और जो एपीहेलियन कंडीशन है ये अपने को देखने को मिलती है फोर्थ जुलाई को, ठीक है। ये बेसिक फंडा है, ये फैक्ट है, ये इसमें कोई वो इफ एंड बट का स्कोप नहीं है। नाउ अब एक चीज बहुत ही क्रिस्टल क्लियर होनी चाहिए, ऑब्वियस भी है कि जब अपनी earth sun के नज़दीक होगी, नियरेस्ट टू द sun होगी, तो वो डिस्टेंस कितनी होती है, करीब करीब आपकी 147 मिलियन किलोमीटर।
147 मिलियन किलोमीटर। और जब फारदेस्ट फ्रॉम दी यहाँ पर होती है, ये अपनी डिस्टेंस कितनी होती है? 152 मिलियन किलोमीटर। तो बहुत मतलब 15 करोड़ और साढ़े चौदह करोड़ की डिस्टेंस किलोमीटर की डिस्टेंस का एक डिग्री रहता है अपने पास। अब अपने को ये तो क्लियर होना चाहिए ना यहाँ से कि जब अपनी अर्थ सन के नज़दीक होगी तो सोलर रेडिएशन जो आएगी वो उसका अमाउंट भी ज़्यादा होगा, है ना, ये तो ऑब्वियस है। और जब दूर होगी तो सोलर रेडिएशन का जो अमाउंट अपन रिसीव करेंगे अर्थ पे वो भी कम होगा। मतलब जुलाई के अंदर सोलर रेडिएशन जो है वो कम होगी और जनवरी के अंदर सोलर रेडिएशन ज़्यादा होगी। लेकिन नदर्न हेमिस्फीयर में अपने पास में हो क्या रहा है, जनवरी के अंदर तो विंटर्स होती हैं। क्या होती है? विंटर्स। कब? जब ये स्थिति है। और यहाँ पे जब अपने को सोलर रेडिएशन कम मिल रही है तब क्या है? समर है। मतलब समर का कैरेक्टरिस्टिक पॉइंट क्या है कि गर्म होगा, टेम्परेचर ज़्यादा है। और विंटर का कैरेक्टरिस्टिक पॉइंट क्या है कि ओवरऑल टेम्परेचर कम होगा, है ना। टेम्परेचर क्या होता है, कैसे डिफाइन करते हैं, कैसे वेरी करता है, वो अपन आगे लेक्चर में डील करेंगे। लेकिन ये यहाँ पे पॉइंट आपको एकदम क्लियर हो जाना चाहिए कि जब पेरीहेलियन कंडीशन पे है तो सोलर रेडिएशन ज़्यादा है। कितना ज़्यादा? यूजुअल से सेवन परसेंट। जो यूजुअल सोलर रेडिएशन अपन रिसीव करते हैं उससे सेवन परसेंट ज़्यादा है, और यहाँ पे सेवन परसेंट कम हो जाएगा। मतलब यहाँ ज़्यादा है तो यूजुअल से यहाँ पे कितना है? सेवन परसेंट कम। और ऐसे है कितना? सोलर रेडिएशन जो आती है, जितना सोलर रेडिएशन आता है हमारे पास में, अर्थ के पास में, उसका हम टोटल सिर्फ जितना सोलर रेडिएशन है या यूं बोले उसका सिर्फ लेस देन वन परसेंट अपन रिसीव करते हैं। लेकिन ये बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट अमाउंट है। आप बोलोगे कैसे? यहाँ पे ये इस तरह से कि 174 मेगावाट बिलियन मेगावाट, 174 बिलियन मेगावाट जो सोलर रेडिएशन है वो हम रिसीव करते हैं हीट की फॉर्म में। तो आप बोलोगे कि ये कितना है 174 बिलियन मेगावाट, कोई रेफरेंस पॉइंट बता सकते हैं क्या? जैसे इंडिया में ले लो या कोई अपने जैसे न्यूयॉर्क सिटी है, न्यूयॉर्क सिटी कहाँ पे है? ठीक है, पता होना चाहिए, जहाँ पे टोनी स्टार्क का ऑफिस है, ठीक है। तो यहाँ न्यूयॉर्क सिटी को 10 साल अगर कंटिन्यूअस डे नाइट बिना किसी कटौती के अपन बिजली सप्लाई करें, इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करें, तो भी वो 1 बिलियन से कम होगा, 1 बिलियन मेगावाट से कम होगा। मतलब 10 साल तक लगातार अगर न्यूयॉर्क सिटी को अपन बिजली दें तो वो भी कितनी खपत करेगा? 1 बिलियन मेगावाट। और अपने को एनुअली कितनी सोलर रेडिएशन मिल रही है? 174 मेगावाट पर ईयर। और 10 साल में ये खपत होती है। तो सोच सकते हो कि कितना ज़्यादा अमाउंट अपने को रिसीव होता है।
ठीक है, तो इस जो सोलर रेडिएशन रिसीव हो रही है इसका इरेगुलर हीटिंग होती है, कहीं पे लैंड पार्ट में हीटिंग है वो ज़्यादा होती है, ओशनिक पार्ट में हीटिंग है वो कम होती है। उसकी वजह से आपको क्या होता है, इरेगुलरिटीज इन टेम्परेचर वेरिएशन देखने को मिलता है कि कहीं पे आप जाओगे तो टेम्परेचर ज़्यादा है, कहीं पे जाओगे तो टेम्परेचर कम है। अब ये टेम्परेचर मैं बार बार बोल रहा हूँ, ये है क्या, इसको अपन डिफाइन करेंगे आने वाले लेक्चर में, ठीक है। तो इस चीज़ से आप देख सकते हैं जब अनयूजुअल हीटिंग होगी, अनइक्वल हीटिंग होगी, उसकी वजह से क्या होगा, आपका हाई प्रेशर और लो प्रेशर क्रिएट होंगे और उसकी वजह से आपकी विंड्स जाएंगी, विंड्स ब्लो करेंगी। तो ये सोलर हीटिंग की वजह से आपके पास में क्या है कि वेदर फिनोमिना देखने को मिलते हैं earth सरफेस पे, ठीक है। तो अगर अपन sun को बंद कर दें किसी तरीके के, भाई तू बंद हो जा, तो अपने को ये विंड वेदर जितने भी हैं, क्लाइमेट व्लाइमेट मिल रहे हैं, वो सारे के सारे बंद हो जाएंगे अपने आप, ठीक है। तो ये एक बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट है लाइफ सपोर्टिंग सिस्टम के लिए जो अपन सोलर रेडिएशन रिसीव कर रहे हैं, और ये कभी बंद होगा नहीं जब तक एज फार एज ये दुनियादारी रहेगी तब तक sun है वो बंद होगा नहीं। क्यों? क्योंकि प्रीवियस लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि वहाँ पे कौन सी प्रोसेस हो रही है, न्यूक्लियर फ्यूजन की प्रोसेस हो रही है और उससे इनॉर्मस अमाउंट ऑफ एनर्जी है वो एमिट होती है, रिलीज होती है, वो चलता रहेगा कंटिन्यूस है, ठीक है। यहाँ पे आपको दो तीन चीज़ें समझ में आ गई होंगी कि मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ कि पेरीहेलियन कंडीशन में जब अपने को सोलर रेडिएशन ज़्यादा मिल रही है तब तो साला अपने को नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में गर्मी मिल रही है, मतलब सर्दी मिल रही है जनवरी के टाइम पे, ठीक है। पेरीहेलियन जनवरी में हो रहा है, तीन जनवरी को हो रहा है, तो वहाँ पे तो अपने को गर्मी सर्दियाँ मिल रही हैं जब सोलर रेडिएशन ज़्यादा आ रही है। और जब एपीहेलियन कंडीशन पे है तब जुलाई है, जब वहाँ पे सोलर रेडिएशन कम मिल रही है तो वहाँ पे गर्मी है। लेकिन गर्मी तो अपन ये बोलते हैं कि टेम्परेचर ज़्यादा होता है, और सर्दियों में अपन बोलते हैं टेम्परेचर कम है, लेकिन यहाँ तो उल्टा हो रहा है। पॉइंट समझ में आ रहे हो ना कि मैं क्या समझाना चाह रहा हूँ। तो फिर ये जो अपने earth पे ये जो seasons आ रही हैं, ये सीजन हो किसकी वजह से रही हैं, ठीक है। एक चीज तो क्लियर हो गया है कि earth की और sun के बीच की डिस्टेंस अगर अपन कम ज़्यादा करते हैं तो उसका earth पे जो seasons बन रही हैं, विंटर, समर, ऑटम, स्प्रिंग, इसके ऊपर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, ठीक है। और ये क्वेश्चन मैं बार बार पूछ चुका हूँ, क्विज में पूछा हूँ और पता नहीं कितने बार इसको बच्चे गलत भी करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे पॉइंट जो है वो मैं आपको ये समझाना चाहता हूँ कि why we are getting seasons on earth. ये एक ये एक चीज़ तो आपको क्लियर हो गई ना कि ये earth के रिवोल्यूशन से इसका कोई लेना देना नहीं है seasons का। क्यों? क्योंकि जब सबसे नज़दीक है उस टाइम पे तो गर्मी सर्दी मिल रही है, गर्मी मिलनी चाहिए थी हिसाब से, तो जो लॉजिक ऑफ फ्रेम है वो यही बोलता है कि जब सबसे नज़दीक है तब तो मेरे को सर्दी गर्मियाँ मिलनी चाहिए थी, मिल रही हैं गर्मियाँ, सॉरी सर्दियाँ।
और यहाँ पे जब सबसे दूर है तो लॉजिक तो ये बोलता है कि मेरे को सर्दियाँ मिलनी चाहिए थी, लेकिन मिल रही है मेरे को गर्मियाँ। तो इसका मतलब है कि रिवोल्यूशन के बेसिस पे seasons ऑफ earth है वो अपन डिफाइन नहीं करते हैं। तो किस बेसिस पे डिफाइन करते हैं? अर्थ के रोटेशन के बेसिस पे नहीं, अर्थ के रोटेशन पे अपन डिफाइन नहीं करते हैं। क्यों नहीं करते हैं? क्योंकि जैसे मान लो कि ये अर्थ रोटेशन अगर ये एक्लिप्टिक प्लेन के परपेंडिकुलर होती है अर्थ की रोटेशन एक्सिस, अपने को पता है कि अर्थ की रोटेशन एक्सिस ये है और किधर से किधर रोटेट कर रही है, वेस्ट टू ईस्ट। इसी वजह से अपने को sun है वो किधर से किधर आता हुआ दिखता है, ईस्ट टू वेस्ट, ठीक है। लेकिन मैच्योरिटी ये है रियलाइज करने में कि सूरज ना तो उगता है ना छिपता है, ये सिर्फ और सिर्फ अपने अर्थ का रोटेशन है जो अपने को ये अनुभव करवाता है। ये एक्सपीरियंस किसकी वजह से हो रहा है? अर्थ के रोटेशन की वजह से। अर्थ रोटेट किधर से किधर कर रही है, वेस्ट टू ईस्ट, तो अपने को जो sun का मूवमेंट है वो किधर दिख रहा है, ईस्ट टू वेस्ट, ठीक है। चलिए अब इसको अपन आगे डिस्कस करते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने ये आपको हेडली सेल ये वगैरह बताया है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं कि ये हेडली सेल जो है इसके अंदर यहाँ पे ये सोलर हीटिंग ज़्यादा होगी, इंसोलेशन ज़्यादा होगी तो लो प्रेशर बनेगा, विंड वो राइज करेगा। अगर ये अनइक्वल हीटिंग नहीं हो रही होती तो ये जो विंड सर्कुलेशन मिल रहा है ये भी सारा का सारा अपना बंद हो जाता, ठीक है। तो इसका मतलब है, अब यहाँ पे इस चीज़ को समझो कि हमारे जो अर्थ का जो एक्लिप्टिक प्लेन के साथ में एंगल है ये 90 डिग्री होता तो क्या होता, मतलब ये जो एक्लिप्टिक प्लेन तो समझ गए ना कि जब अपनी अर्थ जो है वो एक रोटेट कर रही है ऐसे, ठीक है, एक फोकस पे sun है, इसके चारों तरफ इस तरह से ये रोटेट कर रही है एक्लिप्टिक, एलिप्टिकल पाथ में। ये जो एलिप्टिकल पाथ है इसी को अपन क्या बोलते हैं, प्लेन ऑफ इक्लिप्टिक, ठीक है। और इस प्लेन ऑफ इक्लिप्टिक में जो अपनी अर्थ है, या मान लो कि ये अपनी अर्थ है, तो ये इसके परपेंडिकुलर नहीं है, ठीक है। अगर परपेंडिकुलर होती तो क्या होता, जैसे यहाँ पे sun है तो इससे equal amount of one half के ऊपर क्या मिलता है, equal amount of solar radiation आती रहती, और ये साथ साथ में क्या कर रहा है, रोटेट कर रहा है। तो रोटेट करता तो ये क्या है, नेक्स्ट हाफ के बाद में फिर अपनी डे, डे बनता, फिर हाफ पे नाइट रहता, फिर ये रोटेट कर रहा है, फिर नेक्स्ट हाफ पे अपनी लाइट रहती और बाकी के ऊपर डार्कनेस रहता। तो यहाँ पे ये रोटेट कर रहा है इसके वजह से, और ये परपेंडिकुलर होता तो अपने को ना seasons मिलते। क्यों? क्योंकि लगातार आधे हिस्से पे डे नाइट डे रहता और आधे हिस्से पे नाइट रहती, लेकिन यहाँ पे उल्टा हो रहा है, ठीक है, यहाँ पे उल्टा हो रहा है। ये उल्टा हो क्यों रहा है? क्योंकि हमारी जो अर्थ है वो इक्लिप्टिक प्लेन के साथ में एंगल बनाई है। जैसे ये इक्लिप्टिक प्लेन है तो इस इक्लिप्टिक प्लेन के, अ, पास झुकी हुई है इस तरह से। कितना झुका हुआ है? 23 एंड हाफ डिग्री, ठीक है। तो ये जो रोटेशन ऑफ एक्सिस है, यहाँ पे मैं आपको डिफाइन करना चाहूँ कि ये हमारी अर्थ है, ठीक है, और ये अर्थ है वो ये इसकी रोटेशन एक्सिस है, और ये रोटेशन एक्सिस किसके थ्रू होके जा रही है? पोल्स के थ्रू, ठीक है। तो ये रोटेशन जो इमेजिनरी लाइन है रोटेशनल एक्सिस, ये वर्टिकल नहीं होके एलिप्टिकल प्लेन के साथ में वर्टिकल नहीं होके ये कितना एंगल बना रही है? 23 एंड हाफ डिग्री। तो अपनी अर्थ की जो पोजीशन है वो एक्लिप्टिक प्लेन में किस तरह की है? इस तरह की। यहाँ पे समझेंगे आप कि ये हमारी अर्थ है यहाँ पे, और ये अर्थ जो है वो झुकी हुई है इस तरह से, कितने एंगल पे झुकी हुई है? 23 एंड हाफ डिग्री, और यहाँ पे sun है। इसके वजह से आप देखेंगे कि कभी कुछ हिस्से पे लाइट है वो ज़्यादा होगी, है ना, और कुछ हिस्से पे लाइट है वो बिल्कुल ही नहीं है। फिर ये रोटेट कर रही है ऐसे, तो फिर ये रोटेट करते करते ये पोजीशन वो चेंज होती रहेगी। अब ये पोजीशन चेंज होगी तो उसकी वजह से क्या इफेक्ट पड़ेगा, किस तरह के, अ, फिनोमिना अपने को देखने को मिलेंगे, यहाँ पे कुछ लेटीट्यूड, स्पेसिफिक लेटीट्यूड्स की अपन बात करेंगे। ये सारा कुछ आपको समझना है। I hope कि मैं क्या समझाना चाह रहा हूँ वो पॉइंट आपको पकड़ में आ गया। मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि earth के रिवोल्यूशन की वजह से अपने को ड्यूरेशन ऑफ ईयर मिलती है, ठीक है। इस पूरे रोटेशन रिवोल्यूशन टाइम में earth अपनी एक टाइम ऐसा होता है जब sun के सबसे नज़दीक होती है, और एक टाइम ऐसा होता है जब सबसे दूर होती है। जब सबसे नज़दीक होती है वो आपका जनवरी का टाइम है, और सबसे दूर होती है वो आपका जुलाई का टाइम है। जब सबसे नज़दीक होती है तो सोलर रेडिएशन का अमाउंट है वो यूजुअल से 7% ज़्यादा रिसीव करते हैं हम। लेकिन यहाँ पे जनवरी में नदर्न हेमिस्फीयर में अपने को क्या मिल रहा है? विंटर्स। और यहाँ पे जुलाई में जब सोलर रेडिएशन कम है तो यहाँ पे नदर्न हेमिस्फीयर में क्या मिल रहा है अपने को? समर्स। तो ये हो क्यों रहा है? ठीक है, तो एक बात तो ये क्लियर होनी चाहिए कि रिवोल्यूशन की वजह से, अ, समर विंटर ये अपन डिफाइन नहीं कर रहे हैं। दूसरा अपन बोलते हैं कि रोटेशन के बेसिस पे हो रहा है क्या? नहीं, रोटेशन के बेसिस पे होता, इक्लिप्टिक प्लेन के अगर परपेंडिकुलर होती तो क्या होता है, 12 घंटे डे डे नाइट मिलती है और 12 घंटे आपका कंप्लीट डार्कनेस रहता। लेकिन अपनी जो earth है वो 23 डिग्री एंड हाफ झुकी हुई है, किसके रेस्पेक्ट में? इक्लिप्टिक प्लेन के बेसिस पे। इसको अपन जब ओशियनोग्राफी में टाइड्स पढ़ेंगे ना, उसमें इसका बहुत अच्छा रोल है, वो भी अपन बताएंगे, ठीक है। तो ये टिल्ट होने की वजह से, इंक्लिनेशन होने की वजह से कई सारे फिनोमिना देखने को मिलते हैं, उसको अपने को डील करना। I hope कि आपको बेसिक पॉइंट है वो समझ में आ गया हो, पकड़ में आ गया हो। चलो इसको मैं हटा देता हूँ और उसके बाद में इसको अपन कंटिन्यू करते हैं। अब एक पॉइंट आपके जहन में बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, वो ये है कि earth के रिवोल्यूशन का earth के seasons पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। तो इफेक्ट किसका पड़ता है उसको भी देख लेते हैं। अब अपने पास में टू are factor की अपन ने बात करी थी केपलर्स लॉ में, एक अपना था रिवोल्यूशन, मैं फिर से आपको एक छोटा सा रिविज, रिवीजन करा रहा हूँ, क्विक रिवीजन, और एक आपका है रोटेशन, और इसको मैं climatology के साथ में जोड़ के बता रहा हूँ आपको, ठीक है। रिवोल्यूशन के बेसिस पे अपन ने ड्यूरेशन ऑफ ईयर डिफाइन करी थी और रोटेशन के बेसिस पे duration of day and night define करी थी, ठीक है, या, अ, sorry duration of complete day define किया था, ठीक है। तो ये रोटेशन कितनी देर में होता है? 24 आवर में होता है, और ये कितने दिन में होता है? 365 एंड वन बाई फोर डेज, ठीक है। तो ये टोटल अपने पास में फैक्ट्स हैं। अब यहाँ पे आप रोटेशन में देख रहे होंगे कि अपनी जो earth है इस तरह से है, और अपनी जो earth है वो किधर से किधर रोटेट कर रही है, वेस्ट टू ईस्ट, ठीक है।
West to east rotate कर रही है। और ये जो रोटेशन एक्सिस है, रोटेशन एक्सिस क्या है? An imaginary line through which the earth is rotating, ठीक है, imaginary line through which the axis, earth is rotating. अपन ने क्रिस्टलोग्राफी में बताया था ना कि जो इमेजिनरी लाइंस होती हैं जिसके अलोंग अपन क्रिस्टल्स की ग्रोथ देखने की कोशिश करते हैं, वैसे ही, एक्सिस ऑफ रोटेशन, earth की डिफाइन करने के लिए अपन क्या बोलते हैं, एक इमेजिनरी लाइन जिसके थ्रू earth जो है वो रोटेट कर रही है, और ये कहाँ से कहाँ जा रही है, पोल्स के थ्रू होते हुए जा रही है, ठीक है, ये पॉइंट ध्यान में रखना। अब रोटेशन के बेसिस पे अपन ने क्या डिफाइन कर दी, ड्यूरेशन ऑफ डे, ठीक है, कि, अ, एक, अ, एक कंप्लीट रो-, रोटेशन करने में इसको कितना टाइम लगता है, 24 आवर। ये तो क्विक फैक्ट हो गया। अब यहाँ पे एक पॉइंट आपको देखना पड़ेगा, वो ये है कि सर्दियों में अपन ऐसा देखते हैं कि जो ड्यूरेशन ऑफ डे लाइट है वो कम है और नाइट टाइम की जो ड्यूरेशन है वो ज़्यादा है। गर्मियों में अपन देखते हैं कि डे लाइट की ड्यूरेशन ज़्यादा है और नाइट टाइम कम है। मतलब ये अनइक्वलिटी क्यों, मतलब दिन रात जो है वो इक्वल क्यों नहीं है, और ये seasons टू सीजन चेंज होते रहते हैं कभी। और आपको कभी ऐसे भी देखने को मिलता होगा कि लॉन्गेस्ट डे एवर, और आप ये भी देखते होंगे shortest day ever in the in the course of 1 year. तो ये क्यों हो रहा है, ये वेरिएशन इन डे नाइट क्यों आ रहा है, ठीक है। चलो समझ में आ गया कि रोटेशन कर रहा है तो रोटेशन की वजह से हो रहा है क्या, ये वेरिएशन किसकी वजह से आ रहा है। अब यहाँ पे आपको कुछ समझना पड़ेगा, क्या है वो, क्या समझना है। देखो ये हमारा एक इलिप्टिकल प्लेन है, ठीक है, इस किसी एक फोकस पे हमारा sun है, ठीक है। अब मान लेते हैं कि यहाँ पे अपनी earth है, तो earth को मैं थोड़ा सा एग्जेजरेट कर रहा हूँ, एग्जेजरेट यहाँ पे कर दूँ, एग्जेजरेट करने मतलब थोड़ी स्केल बढ़ा रहे हैं अपन sun के कंपैरिजन में। ये हमारी earth है और ये हमारी earth की रोटेशनल एक्सिस है, ठीक है, वेस्ट टू ईस्ट रोटेट कर रहा है। और ये जो प्लेन है ये, इसको अपन क्या बोलते हैं, प्लेन ऑफ इक्लिप्टिक। तो आइडियल सिनारियो तो ये बोलता है कि ये इक्लिप्टिक प्लेन के परपेंडिकुलर earth की रोटेटिंग एक्सिस होनी चाहिए थी, लेकिन एग्जैक्टली है कैसी, ये झुका हुआ है। कैसे बताता हूं आपको मैं, इस तरह से ये हमारी earth है और ये इस तरह से इक्लिप्टिक प्लेन के साथ में ये एंगल बना रही है, ये जो रोटेशन एक्सिस है ये इस तरह से, और ये एंगल कितना बना रही है, 23 एंड हाफ डिग्री। कितना, 23 एंड हाफ डिग्री। अब ये 23 एंड हाफ डिग्री होने की वजह से आपके पास में दो लेटीट्यूड है वो बहुत स्पेशल हो जाते हैं। कौन कौन से, ये तो अपना क्या है 0 डिग्री लेटीट्यूड है, एक अपना 23 and half degree north latitude and 23 and half degree south latitude. इन लेटीट्यूड्स का बहुत ही सिग्निफिकेंस है in terms of defining the seasons. अब आप बोलोगे कि इसकी वजह से सीजन कैसे हो रही है, तो यहाँ पे अपने पास में कुछ कंसेप्ट्स आते हैं, वो हैं आपके इक्विनॉक्स एंड solstice. इसको अपन समझते हैं, मैं आपको कम लैपटॉप की स्क्रीन से बेटर समझाता हूँ इसको, और उसके बाद में फिर से अपन इस पे व्हाइट बोर्ड पे स्विच करेंगे, ठीक है।
यहाँ पे ये एक बुक है, इस बुक के मैं डायरेक्ट डायग्राम ही आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। इन डायग्राम को एक्सप्लेन कर रहा हूँ मैं। जैसे कि अभी आपको बता दिया है कि अर्थ की जो रोटेशनल एक्सिस है वो इक्लिप्टिक प्लेन के साथ में 23 एंड हाफ डिग्री एंगल बनाती है, और इसको अपन क्या बोलते हैं, टिल्ट ऑफ रोटेशनल एक्सिस और inclination of the rotational axis या inclination of the earth axis, या सिंपली भी अपन ऐसे भी बोलते हैं इंक्लिनेशन ऑफ द एक्सिस, ठीक है। तो, अ, कुल मिलाकर के काम वही रहना है सारा का सारा। अब यहाँ पे आप ये देख रहे हैं कि दो लेटीट्यूड हैं, उनको अपन बहुत खास तवज्जो देंगे। एक अपना है 23 and half degree south latitude और एक यहाँ पे एक और होगा 23 and half degree north latitude, और एक है आपका 66 एंड हाफ डिग्री लेटीट्यूड, इसको अपन बोलते हैं आर्कटिक सर्किल। क्या बोलते हैं? Arctic circle. और ये 23 and half degree north latitude है, इसको अपन क्या बोलते हैं? Tropic of cancer. और 23 and half degree south latitude है, इसको अपन क्या बोलते हैं? Tropic of Capricorn. तो मेरे को कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि ये जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है वो अपने इंडिया में कहाँ कहाँ से गुजरती है, अगर गुजरती है तो। अब यहाँ पे देखो कि कहीं यहाँ कहीं पे sun प्रेजेंट है, ठीक है, और sun से सोलर रेडिएशन आ रही होंगी। और इस ओरिएंटेशन में, ये जो आपको डायग्राम में दिख रहा है, इस ओरिएंटेशन में आप देख सकते हैं कि जो 23 एंड हाफ डिग्री लेटीट्यूड है साउथ सदर्न हेमिस्फीयर में, इसमें क्या होगा, सोलर रेडिएशन है वो परपेंडिकुलर है। परपेंडिकुलर है, इसका मतलब क्या है, जैसे मैंने आपको आने वाले, अ, इसी वीडियो लेक्चर के नेक्स्ट पार्ट में बताया, अ, है कि वो, अ, परपेंडिकुलर, इंक्लाइंड और ये होने से क्या फ़र्क पड़ेगा। तो यहाँ पे परपेंडिकुलर होने से क्या होगा, जो सोलर फुटप्रिंट बनेगा, जो, अ, जितना ये सर्किल ऑफ इल्यूमिनेशन बनाएगा उसका रेडियस बहुत कम होगा, तो उसकी वजह से यहाँ पे अब्जॉर्प्शन ज़्यादा होगा और रिफ्लेक्शन कम होगा, तो यहाँ पे टेम्परेचर बढ़ेगा। और यहाँ पे देख सकते हैं कि south pole is exposed to the solar radiation, है ना। और यहाँ पे आप देखेंगे कि नॉर्थ पोल जो है, यहाँ पे जो सोलर रेडिएशन है वो पहुँच ही नहीं रही है, बिल्कुल ही नहीं पहुँच रही है, ठीक है, क्योंकि ये रहा अपना पोल तो, है ना। अब यहाँ पे आप देख सकते होंगे कि इस ओरिएंटेशन में अपने पास में नॉर्थ पोल के ऊपर डार्कनेस है, साउथ पोल के ऊपर बिल्कुल लाइट है। और यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो टेम्परेचर कंडीशंस देखने को मिलेंगी वो 23 and half degree south latitude पे होगा, ठीक है। तो इसको अपन, इसकी वजह से होगा क्या, यहाँ पे कई सारी चीज़ें अपने डिफाइन करने की कोशिश करेंगे। इसको मैं इसके नेक्स्ट जो डायग्राम है उससे समझाता हूँ। जैसे यहाँ पे ये डायग्राम देखो, यहाँ पे अपन इक्विनॉक्स और solstice डिफाइन करेंगे। इसी लेक्चर के नेक्स्ट पार्ट में मैंने इनको और भी डिटेल में डिस्कस कर दिया है ऑलरेडी। यहाँ पे आप देखिए, ठीक है, ये वही ओरिएंटेशन है जो पहले था। यहाँ पे ये वाला जो ओरिएंटेशन है इसकी बात करेंगे अपन। यहाँ पे ये जो ओरिएंटेशन है इसकी बात करेंगे। यहाँ पे देखेंगे कि जो सोलर रेडिएशन है वो 90 डिग्री एंगल बनाएंगे 23 and half degree south latitude के साथ में, और बाकी के साथ में एंगल है वो बनाते रहेंगे। तो यहाँ पे सदर्न हेमिस्फीयर के अंदर साउथ पोल के अंदर लाइट रहेगी, लेकिन नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में नॉर्थ पोल के ऊपर लाइट नहीं रहेगी, ठीक है। तो ये कंप्लीट डार्कनेस रहेगा यहाँ पे। तो ये है अपना विंटर solstice या दिसंबर solstice भी बोलते हैं अपन इसको। और इस solstice में होगा क्या कि duration of day and night will be unequal. देख सकते हैं यहाँ पे ये, ये जो है अपना earth है वो रोटेट कर रही है किधर से किधर, वेस्ट टू ईस्ट। तो यहाँ पे तो 24 घंटे लाइट रहेगी और यहाँ पे बिल्कुल भी लाइट नहीं है, मतलब 24 घंटे अंधेरा अंधेरा रहेगा। और ये दिसंबर solstice है, इसकी डेट कितनी है, 21 एंड 22 दिसंबर। और ये होता क्या है, नदर्न हेमिस्फीयर की बात करें अपन तो वहाँ पे अपने को क्या मिलेंगी, विंटर्स, ठीक है। और इसका करेक्टरिस्टिक पॉइंट क्या है कि sun जो है वो वर्टिकल रहेगा 23 and half degree south latitude पे। अब अपना प्लानेट जो है वो रिवॉल्व कर रहा है sun के चारों तरफ इलिप्टिकल पाथ में, और वो इस तरह से रिवॉल्व कर रहा है, ठीक है, इस तरह से। तो आप देखेंगे जैसे ही ये यहाँ पे पहुंचेगा इस स्थिति में, तो यहाँ पे सोलर रेडिएशन है वो ओवरहेड करेंगे किसके ऊपर, इक्वेटर के ऊपर। तो इक्वेटर के ऊपर करेंगे तो यहाँ पे फ्रंट जो पोर्शन अपने को earth का दिख रहा है इसके ऊपर चारों तरफ क्या होगा, प्रकाशमान बिल्कुल बराबर होगा, लाइट है वो इक्वल पहुंचेगी, ठीक है। इसकी वजह से डे और नाइट की जो ड्यूरेशन होगी वो बिल्कुल इक्वल होगी, ठीक है। तो यहाँ पे डे और नाइट की ड्यूरेशन में कोई डिफरेंस नहीं आएगा, इसको अपन बोलते हैं इक्विनॉक्स। और यहाँ पे ये वाला जो इक्विनॉक्स है इसको अपन क्या बोलते हैं, मार्च का इक्विनॉक्स, ठीक है। और आगे इसको मैंने और भी डिटेल में डिस्कस कर दिया है इसी लेक्चर में, तो वो आपको आगे मिल जाएगा। यहाँ पे देखेंगे इस पॉइंट पे आप देखिए, ये जून में अपन बात करते हैं, जून 21 22, ये अगेन आपके पास में solstice होगा, इसको अपन समर solstice बोलेंगे। और यहाँ पे स्थिति है वो बिल्कुल उल्टी हो गई है। यहाँ पे आप देखेंगे कि इस स्थिति में अपने पास में जो साउथ पोल एक्सपोज था सोलर रेडिएशन में, अब ये हमारा नॉर्थ पोल एक्सपोज हो गया और साउथ पोल जो है वो बिल्कुल आपका गायब हो गया, मतलब बिल्कुल अंधेरा ही अंधेरा रहेगा साउथ पोल के ऊपर। तो यहाँ पे earth है ये पूरा रोटेशन करेगी तो यहाँ पे तो चारों चौबीस घंटे लाइट रहेगी, है ना। और जैसे जैसे आप यहाँ से इक्वेटर की तरफ जाएंगे तो डे लाइट की जो ड्यूरेशन है वो कम होती चली जाएगी। अपन यह बोलेंगे कि इक्वेटर से पोल की तरफ जाएंगे तो आफ्टर आर्कटिक सर्किल आफ्टर आर्कटिक सर्किल जो डे लाइट की ड्यूरेशन होगी वो 24 आवर है और इक्वेटर से जैसे जैसे आप नॉर्थ पोल की तरफ जाओगे तो आपकी डे की जो ड्यूरेशन है वो बढ़ती चले जाएगी, ठीक है। और यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि सोल्स जून में जो solstice होगा, solstice का मतलब है कि duration of day and night are unequal, ठीक है। तो जून में जो solstice होगा इसमें डे की जो ड्यूरेशन होगी वो सबसे ज़्यादा होगी, नाइट की सबसे कम होगी। और दिसंबर में जो solstice होगा यहाँ पे, इसमें क्या होगा, अपने पास में दिन छोटा होगा और रात, रात जो होगी वो सबसे बड़ी होगी, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें कि जो sun जो ओवरहेड है वो कितने डिग्री एंगल पे कर रहा है, 23 and half degree north पे, ठीक है। तो इस पॉइंट को ध्यान में रखना। इसके बाद में घूम के यहाँ पे आएगा और यहाँ पे अपने पास में सितंबर इक्विनॉक्स बनेगा। इक्विनॉक्स का मतलब है कि डे नाइट की जो ड्यूरेशन है वो बराबर रहेगी। अब यहाँ पे ये अपना जो फ्रंट पोर्शन है ये तो सोलर रेडिएशन पे एक्सपोज नहीं कर रहा, लेकिन इसका जो बैक पोर्शन है earth का, जो अपने को यहाँ से नहीं दिख रहा लेकिन उधर तो है, तो उसके ऊपर सोलर रेडिएशन वो इक्वल आएगी और किसके ऊपर ओवरहेड करेगी, इक्वेटर के ऊपर, बिल्कुल इस केस की तरह, ठीक है। तो यहाँ पे जो अगेन डे एंड नाइट की जो ड्यूरेशन होगी वो इक्वल होगी, ठीक है। तो ये solstice और इक्विनॉक्स का बेसिक कंसेप्ट है। यहाँ पे आप थोड़ा सा और देखें कि सनरेज है वो कितना एंगल बना रही है, कितने डिग्री लेटीट्यूड पे कितना एंगल बना रही है, ये कैसे अपन निकालें। तो अपने को ये पता होना चाहिए कि कितने डिग्री लेटीट्यूड पे sun है वो ओवरहेड है। ओवरहेड का मतलब है कि बिल्कुल परपेंडिकुलर सोलर रेडिएशन कितने लेटीट्यूड पे आ रही है। तो मान लो कि अपन दिसंबर solstice की बात करते हैं और दिसंबर solstice में अपने को पता है कि 23 and half degree south latitude पे सोलर रेडिएशन वो परपेंडिकुलर रहेंगी। अब मान लो कि मुझे इन सनरेज का एंगल निकालना है 40 डिग्री नॉर्थ लेटीट्यूड के ऊपर, 40 डिग्री नॉर्थ लेटीट्यूड के ऊपर, तो मैं क्या करूंगा, यहाँ से 23 and half degree south latitude से 40 डिग्री नॉर्थ लेटीट्यूड की तरफ मैं जाऊंगा तो कितना लेटीट्यूड मेरे को ट्रेवल करना पड़ेगा। ये 40 लेटीट्यूड तो यही है, 40 डिग्री लेटीट्यूड ये है और 23 एंड हाफ डिग्री लेटीट्यूड ये है, तो टोटल कितना हो गया 63 एंड हाफ डिग्री लेटीट्यूड। इस 63 एंड हाफ डिग्री लेटीट्यूड को 90 में से डिवाइड, सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, 90 minus sixty three and half degree latitude, तो कितना बचेगा आपके पास में 26 एंड हाफ डिग्री लेटीट्यूड। इस तरह से आप किसी भी लेटीट्यूड पे सोलर रेडिएशन का एंगल निकाल सकते हैं अगर आपको ये पता है कि किस लेटीट्यूड पे sun जो है वो ओवरहेड है, ठीक है। तो ये बिल्कुल आप कैलकुलेट कर सकते हैं। अब मान लो कि आपको बोल दे कि इक्विनॉक्स में मार्च या सितंबर में आपका 21, 22, 23 मार्च या 22, 23 सितंबर को इक्विनॉक्स होता है और उस दिन आपका जो सनरेज होती है वो इक्वेटर पे ओवरहेड करती हैं। तो आप बताओ कि 23 and half degree north latitude पे सोलर रेडिएशन जो होंगी उनका कितना एंगल होगा, कितने एंगल पे वो होंगी। तो आप क्या करेंगे, 90 minus twenty three and half degree, तो जो आएगा आंसर आपका सिंपल हो जाएगा, ठीक है। तो इसको आप ऐसे कैलकुलेट करते हैं कि आपको अगर एक लेटीट्यूड पे दिया हुआ है कि sun जो है वो ओवरहेड इस लेटीट्यूड पे है और किसी दूसरे लेटीट्यूड पे आपसे कैलकुलेट करवाए कि कितना डिग्री एंगल पे इंसिडेंस होगी, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे ये डायग्राम है, इसको मैं बार बार आपको समझा चुका हूँ, मतलब ये स्क्रीन शॉट पे नहीं, जो व्हाइट बोर्ड पे आप अपन स्विच करेंगे तो वहाँ पे देखेंगे इसको मैंने और भी डिस्कस किया वापस। जैसे आप यहाँ पे देखेंगे कि डे नाइट की जो ड्यूरेशन है वो अनइक्वल होती है। तो आप इस डायग्राम से बिल्कुल समझ सकते हैं कि जब आपका समर solstice होगा और जब G twenty three and half degree latitude पे आपकी सोलर रेडिएशन है वो परपेंडिकुलर होंगी, तो आप देखेंगे कि जो डे नाइट की जो ड्यूरेशन है वो अनइक्वल रहेगी। मतलब सदर्न हेमिस्फीयर में रातें बड़ी होंगी और नदर्न हेमिस्फीयर में दिन बड़े होंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि twenty sixty six and half degree latitude के बाद में ये जो पूरा का पूरा जो लेटीट्यूडनल वेरिएशन है sixty sixty six half degree से लेकर के नाइन्टी डिग्री लेटीट्यूड तक तो यहाँ पे earth रोटेट कर रही है भले ही है, लेकिन प्रकाशमान रहेगा, मतलब लाइट इसके ऊपर अवेलेबल रहेगी। तो 24 आवर जो लाइट है इसके ऊपर अवेलेबल रहेगी। फिर आप जैसे जैसे इधर आएंगे तो डे लाइट की जो ड्यूरेशन है वो कम होती चली जाएगी। ऐसा ही दिसंबर solstice में देखेंगे तो सदर्न हेमिस्फीयर में दिन बड़े होंगे और रातें छोटी होंगी। और जब इक्विनॉक्स की बात करेंगे तो इक्विनॉक्स में डे एंड नाइट की जो ड्यूरेशन है वो बराबर होगी, ऐसे आप देख सकते हैं बिल्कुल, ठीक है। सो I hope कि आपको ये पॉइंट समझ में आ गया होगा। एक अन अलीमा करके डायग्राम होता है, वो मैं समझा देता हूँ कि वो क्या होता है, ठीक है। यहाँ पे आप देखेंगे वो डायग्राम कहाँ गया भाई, ऐसे मत करिए यार। अनअलीमा एक डायग्राम होता है, बेसिकली वो बताता है कि साल के कौन से मंथ में कौन से दिन में sun जो है वो ओवरहेड होगा, ठीक है। तो इसको आप थोड़ा सा देख लें। जैसे यहाँ पे ये एक रेफरेंस बताता है कब, कि the angle of noon sun for any location on the globe. तो जब आपको ये पता होगा कि साल के कौन से महीने के कौन से दिन आपका sun जो है वो ओवरहेड होगा, तो वो किस लेटीट्यूड पे होगा वो भी बताएगा ऑब्वियसली। तो उसके बेसिस पे आप सोलर रेडिएशन का इंसिडेंस एंगल निकाल सकते हैं। और इसका सिग्निफिकेंस क्या है, जब व्हाइट बोर्ड पे स्विच करेंगे तो आपको अपने आप समझ में आ जाएगा। जैसे आप यहाँ पे देखिए कि ये जो अनअलीमा जो फिगर है ये एट जैसा दिखता है, अपना जो मैथमेटिकल आर्ट होता है बिल्कुल वैसा दिखता है। तो सबसे ईजिएस्ट क्वेश्चन तो यही पूछा जा सकता है कि जो एन अलीमा जो है ये किसके साथ में रिजेम्बलेंस शो करता है, तो फिगर एट के साथ में रिजेम्बलेंस शो करता है। अब अपने को पता है कि जैसे जीरो डिग्री लेटीट्यूड है तो जीरो डिग्री लेटीट्यूड पे आपकी इक्विनॉक्स की कंडीशन में सोलर sun जो है वो ओवरहेड करेगा। तो कौन से महीने होंगे, सितंबर और मार्च, मार्च बाईस और तेईस और सितंबर बाईस और तेईस, समझ में आ रहा है ना। तो यहाँ पे सितंबर बाईस और तेईस का जब देखेंगे ना तो जीरो डिग्री लेटीट्यूड पे ये ओवरहेड कर रहा होगा।
तो कुछ बेसिक पॉइंट्स आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो रहे होंगे धीरे धीरे। अब आप कुछ पॉइंट्स और समझ सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे डायग्राम बनाने की कोशिश करी है, हालांकि मैं very poor in diagram making, फिर भी कोशिश करिए। जैसे ये दिसंबर solstice है, solstice वगैरह क्या है, इक्विनॉक्स क्या है, ये सारा मैं आपको लैपटॉप की स्क्रीन से समझा चुका हूँ। फिर भी मैं एक बार फिर यहाँ पे डायग्राम बताता हूँ। जैसे सेंटर में हमारा sun है, तो यहाँ पे दिसंबर solstice में होगा क्या है कि हमारी earth वो इस तरह से झुकी हुई है, तो जो ओवरहेड होगा sun वो कहाँ पे होगा, twenty three and half degree south latitude.
ठीक है। और ये हमारा जो साउथ पोल होगा ना वो पूरा का पूरा एक्सपोज होगा और लाइट है वो हमारे यहाँ पे नॉर्थ पोल पे पहुंच नहीं पाएगी। तो यहाँ पे क्या होगा, कंप्लीट डार्कनेस, और यहाँ पे क्या होगी आपकी कंप्लीट लाइट होगा, ठीक है। और यहाँ पे ये ओवरहेड होगा तो मैक्सिमम टेम्परेचर कहाँ पे देखने को मिलेगा अपने को, 23 and half degree south latitude पे। इसलिए अपन बोलते हैं कि दिसंबर के टाइम में सदर्न हेमिस्फीयर में अपने को क्या मिलती हैं, गर्मियाँ देखने को मिलती हैं, और इसी टाइम पे अपने को नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में क्या देखने को मिलता है, सर्दियाँ, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया, एक सीजन हो गई। दूसरा यहाँ पे आएंगे मार्च में, तो यहाँ पे जो sun है वो ओवरहेड होगा कहाँ पे, इक्वेटर के ऊपर। तो यहाँ पे अपने को क्या मिलेगा, इक्विनॉक्स। इक्विनॉक्स कब देखने को मिलेगा, ये 22-23 मार्च को, ठीक है, 22-23 मार्च को। और यहाँ पे इसका करेक्टरिस्टिक फीचर क्या है, डे लाइट और नाइट टाइम दोनों इक्वल होंगे। और इसका कारण क्या है कि यहाँ पे इक्वेटर के ऊपर जो sun है वो ओवरहेड कर रहा है, ठीक है। और यहाँ पे एक पॉइंट और है वो आ, देखने को ये, ये भी है यहाँ पे कि डे नाइट जो ड्यूरेशन है वो इक्वल होगी, ठीक है। ऐसा कभी नहीं होगा कि आपको डे की ड्यूरेशन है वो मैक्सिमम मिलेगी और नाइट की ड्यूरेशन है वो मिनिमम मिलेगी। यहाँ पे अनइक्वल होगा। उसका कारण क्या है कि sun is overhead to the equator. फिर आप आगे आएंगे, यहाँ पे जून के बारे में बात करेंगे, 21-22 जून की, तो यहाँ पे अपने को क्या मिलेगा, समर solstice देखने को मिलेगा। समर solstice में होगा क्या कि जो sun है that is overhead to the 23 and half degree north, ठीक है। और यहाँ पे डे जैसे जैसे आप पोल की तरफ जाओगे वैसे वैसे क्या होगा, एक्सपोजर टू the sunlight बढ़ता चला जाएगा, ठीक है। तो डे लाइट की जो ड्यूरेशन है वो बढ़ती चली जाएगी। और 66 degree and 66 and half degree latitude north, इसके ऊपर जाओगे तो 24 आवर आपको क्या मिलेगी, डे लाइट मिलेगी। यहाँ पे देख रहे हो ये तो रोटेट कर रहा है, लेकिन यहाँ पे तो सनलाइट तो अवेलेबल रहेगी 24 आवर। इसलिए अपन बोलते हैं कि छः महीने ऐसा होता है कि नॉर्थ पोल पे कंप्लीट डार्कनेस रहता है और कंप्लीट डे लाइट रहती है बाकी के 6 मंथ और ऐसा ही इसके लिए है। तो जब अपन समर solstice की बात कर रहे हैं तो अपन जून की बात कर रहे हैं, जब विंटर solstice की बात कर रहे हैं तब अपन दिसंबर की बात कर रहे हैं, लेकिन दोनों ही किसके लिए बात कर रहे हैं, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के रिस्पेक्ट में बात कर रहे हैं। तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में दिसंबर solstice में क्या होगा, शॉर्टेस्ट डे होगा और लार्ज लॉन्गेस्ट नाइट टाइम होगा। और जब अपन समर solstice की बात करेंगे तो क्या होगा, आपका लॉन्गेस्ट डे होगा और शॉर्टेस्ट नाइट होगी। और इसका जस्ट उल्टा आपका सदर्न हेमिस्फीयर में हो जाएगा। जब समर solstice अपने को नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में मिलेगा उस टाइम पे आपका सदर्न हेमिस्फीयर में क्या हो रहा होगा, विंटर solstice, ठीक है। तो ये करेक्टरिस्टिक पॉइंट आप थोड़ा सा ध्यान में रखना। और भी कुछ बेसिक पॉइंट्स है उसको अपन मैं, मैं डील करता हूँ, आपको ये हटा देता हूँ पहले, है ना, एक सेकेंड। चलिए मैं आपको कुछ और फैक्ट्स बता देता हूँ इसके बारे में। देखो solstice और इक्विनॉक्स की बात करें तो पहले solstice की बात कर लेते हैं।
Solstice में होगा क्या है कि आपकी duration of day and night will be unequal, ठीक है। तो आपके पास में दो solstice हैं, एक समर solstice और एक आपका विंटर solstice। समर solstice में आपकी डे की ड्यूरेशन है वो नाइट की ड्यूरेशन से ज़्यादा होगी और विंटर solstice में आपकी डे की ड्यूरेशन जो है वो नाइट की ड्यूरेशन से कम होगी। तो यहाँ पे मैं अगर लैंग्वेज की फॉर्म में लिखना चाहूँ, अब आपका solstice हो, होता कब है? आपका जून के अंदर समर solstice होगा, नदर्न हेमिस्फीयर की बात कर रहे हैं, और आपका दिसंबर के अंदर विंटर solstice होगा। तो आपका जून 21 22 ये जो है यहाँ पे आपका होता है समर solstice, और जो दिसंबर 21 एंड 22 यहाँ पे होता है आपका विंटर solstice। अब यहाँ पे जून solstice जो हो रहा है ये आपका summer official day of the summer भी अपन इसको बोलते हैं, ठीक है। तो आपसे पूछा जाए कि इन climatology और in astronomical geo in astronomical geology आपका first day of the summer कब होता है, तो आप बोलेंगे जून solstice जो होता है, ठीक है, 21 या 22 ये दोनों ही डेट दी हुई रहेंगी। और आपसे पूछा जाए कि first official day of the winter in astronomical geology, ये एस्ट्रोनॉमिकल जियोलॉजी मैं क्यों बोल रहा हूँ, ठीक है, और मैं climatology क्यों नहीं बोल रहा हूँ, इसका भी रीजन है, उसको भी मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे आप ध्यान रखेंगे कि first official day of the winters in winter solstice मिलेगा आपको, और वो कब मिलेगा, 21 22 दिसंबर, ठीक है। अब यहाँ पे जून जो solstice होगा, विंटर सोल समर solstice, इसके अंदर करेक्टरिस्टिक फीचर क्या होगा कि आपका longest day and shortest night. फिर दूसरा यहाँ पे देखेंगे तो विंटर solstice में क्या मिलेगा, longest night and shortest day, दोनों उस तरह से भी बोल सकते हैं कि लॉन्गेस्ट डे यहाँ मिलेगा तो यहाँ पे शॉर्टेस्ट डे मिलेगा, ये भी बोल सकते हैं। यहाँ पे इसका कारण समझो, ऐसा क्यों होगा। देखो ये अपन ने एक समर solstice का एक एग्जाम्पल लिया है। समर solstice नदर्न हेमिस्फीयर की बात करें, उस टाइम पे होगा क्या कि 23 एंड हाफ डिग्री जो नॉर्थ लेटीट्यूड है, इसको अपन बोलते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। क्या बोलते हैं, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ध्यान में रखना, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। इस पे जो सोलर रेडिएशन होंगी वो वर्टिकल होंगी, मतलब मैक्सिमम सोलर रेडिएशन रिसीव कौन करेगा यहाँ पे, 23 and half degree north latitude. तो मैक्सिमम टेम्परेचर आपको समर्स में कहाँ पे मिलेगा, 23 and half degree north latitude. ये सही है क्या? ये गलत है। क्यों? क्योंकि आपका जो मैक्सिमम टेम्परेचर इन समर्स जो नदर्न हेमिस्फीयर मिलता है वो मिड लेटीट्यूड्स में मिलता है। ऐसा क्यों है वो भी मैं आपको बताता हूँ, यहाँ इस डायग्राम से समझ में आएगा कैसे। देखो अब जैसे जैसे आप 23 एंड हाफ डिग्री नॉर्थ से नीचे आओगे तो सोलर रेडिएशन वो कुछ ना कुछ एंगल बनाते हुए चले जाएंगे, और ऐसा होगा कि साउथ पोल पर तो दिखेगा ही नहीं, मतलब ये लाइट पहुंचेगी नहीं तो वहां पे किसी तरीके की डे लाइट होगी नहीं, तो यहाँ पे क्या होगा, कंप्लीट डार्कनेस। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, earth रोटेट तो इस तरह से कर रही है, लेकिन ये आर्कटिक सर्कल मैंने लिखा हुआ है, ये क्या है, 66 एंड हाफ डिग्री नॉर्थ को आप क्या बोलते हैं, आर्कटिक सर्कल बोलते हैं, ठीक है। और 23 एंड हाफ डिग्री साउथ को क्या बोलते हैं, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न। क्या बोलते हैं, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न। क्या बोलते हैं, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न। क्या बोलते हैं, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, याद हो जाना चाहिए, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखेंगे कि जैसे जैसे आप 23 and half degree north latitude से पोल की तरफ जाते जाएंगे तो वैसे वैसे क्या होगा कि ये एंगल ऑफ इंसिडेंस तो कम होता जा रहा है, लेकिन यहाँ पे लाइट की अवेलेबिलिटी पूरी की पूरी है और ये कंप्लीट रोटेशन भी कर लेगा ना तब भी यहाँ पे पूरी की पूरी लाइट रहेगी। क्यों? समझ रहे हो ना, यहाँ पे पूरा का पूरा रोटेशन हो जाएगा ना तब भी यहाँ पे लाइट की अवेलेबिलिटी रहेगी। तो यहाँ पे जो डे लाइट की ड्यूरेशन होगी वो क्या हो जाएगी, 24 आवर्स। और आपसे वो पूछा जाएगा कि समर solstice में 23 एंड हाफ डिग्री नॉर्थ से आप पोल की तरफ जाओगे तो वहां पे एक करेक्टरिस्टिक फीचर होगा, वो क्या होगा, डे लाइट की ड्यूरेशन बढ़ती चली जाएगी, मतलब दिन की जो ड्यूरेशन है वो बढ़ती चली जाएगी, ठीक है। और 24 our late, a, day light की ड्यूरेशन कब हो जाएगी, आर्कटिक सर्कल के बाद में। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने बोला कि समर्स के अंदर मैक्सिमम टेम्परेचर कंडीशंस जो है वो कहाँ पे मिलती हैं अपने को, मिड लेटीट्यूड्स में। क्यों? क्योंकि आप जैसे 23 एंड हाफ डिग्री नॉर्थ को क्रॉस करके जाओगे तो वहां पे डे लाइट की जो इंटेंसिटी होगी, जो डे लाइट की ड्यूरेशन है वो बढ़ जाएगी, ट्वेल्व आवर से ज़्यादा हो जा रही है, 12 आवर से ज़्यादा हो जा रही है। तो कोई सरफेस 24 घंटे तक या 18 घंटे तक लगातार सोलर रेडिएशन रिसीव कर रही है तो जाहिर सी बात है कि वहाँ पे टेम्परेचर ज़्यादा होगा, ठीक है। समर की बात कर रहा हूँ, ओवरऑल टेम्परेचर आपको कहाँ पे मिलेगा, इक्वेटोरियल रीजन में ज़्यादा मिलेगा, ठीक है, यहाँ पे इस रीजन में, ट्रॉपिक्स में ज़्यादा मिलेगा, ठीक है। लेकिन जैसे ही आपका विंटर solstice होगा तो क्या होगा, यहाँ पे लाइट पहुंचेगी नहीं, यहाँ पे कंप्लीट घप डार्कनेस, ठीक है। तो यहाँ पे होगा क्या कि अब जो डे लाइट यहाँ पे 24 आवर हो रही थी वो यहाँ पे हो जाएगी। I hope कि आपको पॉइंट समझ में आ गया। इसीलिए जो थर्मोक्लाइन की जो थिकनेस है वो सबसे ज़्यादा कहाँ पे मिलती है आपको, मिड लेटीट्यूड्स में मिलती है, ठीक है। और किस टाइम पे मिलती है, समर टाइम में, ये भी ध्यान में रखना। आगे जब मेराइन प्रोडक्टिविटी में आपको पढ़ाऊंगा ओशनोग्राफी में, वहाँ पे आपको पता चलेगा कि ये किस तरह से वेरी करता है, किस तरह से डिपेंडेंसी है इसकी, ठीक है, इन seasons के ऊपर। I hope कि ये पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा। कुछ और बेसिक पॉइंट्स हैं उनको भी मैं आपको बता देता हूँ फटाक से, आगे, अ, इसको डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। पहले मैं इसको बोर्ड से हटा देता हूँ। तो लगे हाथ ही मैं आपको इक्विनॉक्स के कंसेप्ट भी समझा देता हूँ। इक्विनॉक्स में होता क्या है अपने पास में कि जैसे मान लो कि ये हमारी, अ, earth है, है ना, और ये हमारा इक्वेटर है, और sun कहीं पे यहाँ है, यहाँ है, ठीक है, sun यहाँ पे है। तो यहाँ पे होगा क्या कि ये जो सनलाइट है ना वो वर्टिकल रहेगा, कहाँ पे, इक्वेटर पे, ठीक है, वर्टिकल रहेगा। तो जब वर्टिकल इक्वेटर पे रहेगा तो ये रोटेशन जो करेगा ये कितना ही कर ले चाहिए, यहाँ पे डे और नाइट की जो ड्यूरेशन होगी वो क्या रहेगी, बराबर रहेगी। जब when the duration of day and night equal, इसको अपन क्या बोलते हैं, इक्विनॉक्स। और अपने पास में एक कंप्लीट earth का जब रिवोल्यूशन होगा sun के चारों तरफ, तो ये अपने पास में कितनी बार मिलेगा, दो बार मिलेगा। एक बार earth यहाँ पे होएगी, एक बार earth अपनी यहाँ पे है, ठीक है। तो इस, इस पॉइंट को अपन क्या बोलते हैं, मार्च वाला बोलेंगे, ठीक है। और इस पॉइंट को अपन क्या बोलेंगे, स-, अ, सितंबर वाला, ठीक है, सितंबर वाला।
तो ये पॉइंट आप थोड़ा सा ध्यान में रखना। अब ये जो सितंबर के अंदर जो अपना इक्विनॉक्स होता है, ये कितनी तारीख को होता है? बाईस एंड तेईस को। यहाँ पे लिखी हुई है ऊपर, सितंबर के अंदर इक्विनॉक्स कितनी तारीख को होता है? Twenty three and twenty four. इसको अपन क्या बोलते हैं? ऑटोमनल इक्विनॉक्स और ऑटम सीजन भी बोलते हैं, ठीक है, ऑटम। और जो अपना मार्च 23 एंड 22 को जो अपना इक्विनॉक्स होता है, इसको अपन क्या बोलते हैं? स्प्रिंग इक्विनॉक्स और वर्नल इक्विनॉक्स भी बोलते हैं। और यहाँ पे जो सीजन है इसको अपन क्या बोलते हैं? स्प्रिंग सीजन। स्प्रिंग सीजन का करेक्टरिस्टिक क्या होता है कि पेड़ों से पत, वो पत्ते झड़ते रहते हैं, पतझड़ का मौसम बोलते हैं इसको अपन जनरली, ठीक है। ऑटम के अंदर क्या होता है? नए पत्ते वत्ते आते हैं, ठीक है, अच्छा लगता है। और solstice वगैरह अपन डिस्कस कर ही चुके हैं। तो ये पॉइंट I hope कि आपको एकदम से क्लियर हो गया होगा, ठीक है, कि इक्विनॉक्स कब होता है, इनके क्या क्या करेक्टरिस्टिक है और किस पॉइंट पे अपन इसको बोलते हैं, ठीक है, और कौन कौन से महीने में किस डेट को अपने को ये देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आप पॉइंट ध्यान में रखना, ठीक है लाडले। चलो देखो यहाँ पे अपन seasons डिफाइन करने की कोशिश करते हैं। एक पॉइंट आपको बिल्कुल क्लियर हो जाना चाहिए अब तक कि seasons are defined on the basis of और seasons are due to inclination of the rotation of axis with respect to its ecliptic plane, ठीक है। अब अपने को पता है इन जनरल जो अपन देखते हैं कि गर्मियाँ सबसे ज़्यादा कब होती हैं आपकी, जून, जुलाई, अगस्त, इसमें होती हैं क्या। फिर अपन बात करते हैं कि सर्दियाँ सबसे ज़्यादा किस में होती हैं। इन जनरल जब अपन देखते हैं तो अपने को देखने को मिलता है कि दिसंबर, जनवरी, फरवरी, ये तीन महीने ऐसे होते हैं जहाँ पे कड़ाके की ठंड देखने को मिलती है, ठीक है। फिर उसके बाद में पतझड़ का मौसम देखते हैं तो अपने को जनरली मार्च, अप्रैल, मई तक देखने को मिलता है। मई के बाद में पतझड़ नहीं होता है जनरली। और उसके बाद में जब कड़ाके की गर्मी जो पड़ती है वो अपना जून, जुलाई, अगस्त में पड़ता है। और उसके बाद में अपना जो ऑटम सीजन आ जाता है, इंडिया की केस की बात करें अपन तो अपने मेनली ब्लेस्ड है विद हेल्प ऑफ मानसून। तो उसमें अपन देखते हैं कि जो सितंबर, अक्टूबर, नवंबर है, ये मेनली ठीक ठाक सा मौसम रहता है, ना ज़्यादा गर्मी होती है ना ज़्यादा सर्दी होती है। तो यहाँ पे शिफ्ट होता है। लेकिन जो अपन solstice और इक्विनॉक्स देख रहे थे उसमें देख रहे थे कि जब official day of the winter कौन सा है, दिसंबर solstice 21 और 22, तो सर्दी तो वो 20 दिन पहले दिसंबर से स्टार्ट हो गई थी ना। तो जो एस्ट पहले मैंने अभी थोड़ी देर पहले बोला था कि एस्ट्रोनॉमिकल जब हम seasons डिफाइन करते हैं तो अपन solstice के बेसिस पे, इक्विनॉक्स के बेसिस पे डिफाइन करते हैं। लेकिन जो अपन climatological seasons डिफाइन करते हैं, समर, विंटर, ऑटम, स्प्रिंग, ये किसके बेसिस पे डिफाइन करते हैं? टेम्परेचर डिस्ट्रीब्यूशन के बेसिस पे डिफाइन करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एक करेक्टरिस्टिक पॉइंट ध्यान में रखना है कि जब एस्ट्रोनॉमिकल सीजन आपसे पूछे जाएं तब आप बताओगे 21, 22 दिसंबर से लेकर के 22, 23 मार्च आपका क्या रहेगा, विंटर रहेगा। 22, twenty two twenty three March से लेकर के जून 21 22 तक क्या रहेगा आपका स्प्रिंग इक्विनॉक्स रहेगा। और उसके बाद में आप जब बात करेंगे समर्स के लिए तो जून 21 22 से लेकर के सितंबर 23 20 22 23 तक ये क्या रहेगा आपका समर रहेगा। और उसके बाद में फिर आपका ऑटम रहेगा सितंबर से दिसंबर तक का, 22 सितंबर से लेकर के 21 दिसंबर तक। ले, ये तो एस्ट्रोनॉमिकल हो गया, लेकिन जब climatology के बेसिस पे अपन डिफाइन करते हैं तो अपने seasons कब होती हैं, समर अपन डिफाइन करते हैं मेनली जून, जुलाई, अगस्त। फिर अपन जब ऑटम सीजन डिफाइन करते हैं वो आपका सितंबर, अक्टूबर एंड नवंबर। और जब अपन विंटर डिफाइन करते हैं तो ये आपका क्या है, दिसंबर, जनवरी और फरवरी। और उसके बाद में जब अपन स्प्रिंग डिफाइन करते हैं तो ये आपका क्या है, मार्च, अप्रैल और मई, ठीक है। तो ये seasons हैं, इनको आप थोड़ा सा ध्यान में रखना। अब एक फंडामेंटल पॉइंट है कि अगर हमारी इंक्लिनेशन ऑफ earth है वो जीरो डिग्री होता, मतलब एक्लिप्टिक प्लेन के रिस्पेक्ट में उसका कोई भी इंक्लिनेशन नहीं होता, तो क्या हमारे पास में seasons होती क्या? स्ट्रेट फॉरवर्ड आंसर है नहीं होती, ठीक है। अब आपसे पूछा जाए कि जैसे आप देखते होंगे कि एक मंथ में लोकेशन टू लोकेशन जो डे नाइट की जो ड्यूरेशन है वो चेंज होती है, ठीक है। तो ये किसकी वजह से होती है? इसके दो प्रिंसिपल रीजन है। एक है आपका earth का इंक्लिनेशन, ठीक है, अपनी रोटेशनल एक्सिस है उसका inclination with respect to the ecliptic plane, और दूसरा लेटीट्यूड कि आपकी ओवरहेड हो रही है कि नहीं हो रही है। अब ओवरहेड हो रही है कि नहीं हो रही है, इसका क्या मतलब है? जैसे आप बोल रहे हैं कि sun से जो सोलर रेडिएशन आ रही है वो earth के ऊपर कितने एंगल पे आ रही है, एकदम वर्टिकल आ रही है, ठीक है, ये एकदम वर्टिकल आ रही है या थोड़ा इंक्लाइंड आ रही है, ठीक है। तो ये वर्टिकल और इंक्लाइंड आने से क्या फ़र्क पड़ जाएगा, क्या हो जाएगा, ठीक है। तो इसका सिंपल सा रीज़न है, जैसे आप अपने मोबाइल की फ्लैश लाइट ऑन करो, ठीक है, और उसको वर्टिकली सरफेस पे नीचे गिराओ, तो अगर वो वर्टिकली जा रहा होगा ना तो उसका जो सोलर फुटप्रिंट बनेगा, मतलब जितनी लाइट उसका बनाएगा, इल्यूमिनेशन करेगा, सर्किल ऑफ इल्यूमिनेशन बनाएगा, वो बहुत छोटा होगा, ठीक है। तो छोटा जब सर्कल बनेगा तो वहाँ पे अपन देखेंगे कि जो लाइट है वो कन्फाइंड है बिल्कुल वहाँ पे, वर्टिकली जब जा रही है तो वहाँ पे उस रीजन को वार्म जल्दी करेगा, क्यों? क्योंकि वहाँ पे अब्जॉर्प्शन ज़्यादा होगा और रिफ्लेक्शन कम से कम हो रहा है। और जैसे आप फ्लैश लाइट को बिल्कुल थोड़ा सा एंगल देंगे तो आपका जो सर्किल ऑफ इल्यूमिनेशन बनेगा उसका रेडियस है वो बढ़ जाएगा, और उससे होगा क्या है कि आपका रिफ्लेक्शन बढ़ना चालू हो जाएगा और अब्जॉर्प्शन घटना चालू हो जाएगा। तो जैसे जैसे एंगल ऑफ इंसिडेंस है वो घटता चला जाएगा, वैसे वैसे अब्जॉर्प्शन कम होगा और रिफ्लेक्शन ज़्यादा होता चला जाएगा। इसी वजह से अपन देखते हैं कि पोलर रीजन में जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है वो बहुत कम है, है ना। तो लेस करीब पाँच डिग्री पंद्रह डिग्री के बीच में रहता है, तो वहाँ पे रिफ्लेक्शन बहुत ज़्यादा होता है, अब्जॉर्प्शन कम होता है, इसलिए अपने को टेम्परेचर कंडीशंस है वो कम मिलती हैं। सोलर रेडिएशन तो है लेकिन फिर भी टेम्परेचर है वो वहाँ पे कम होता है। लेकिन इक्वेटर पे जब ये ओवरहेड कर रहा है बिल्कुल, तो यहाँ पे अब्जॉर्प्शन ज़्यादा होगा, उसकी वजह से टेम्परेचर ज़्यादा होगा। और इक्वेटर से जब आप ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पे आएंगे तो टोटल वेरिएशन कितना आ रहा है, 47 डिग्री लेटीट्यूड का आ रहा है, ठीक है। तो एक बार टाइम ऐसा होता है जब आपका 23 एंड हाफ डिग्री के ऊपर ये बिल्कुल वर्टिकल होता है, है ना, तो यहाँ पे मैक्सिमम ऑब्जॉर्प्शन होगा। फिर एक टाइम ऐसा आएगा कि यहाँ पे वर्टिकल, अ, इंसिडेंस होगा तो यहाँ पे मैक्सिमम ऑब्जॉर्प्शन होगा, और यहाँ से यहाँ वेरी करता रहता है ये। तो मैक्सिमम टेम्परेचर कंडीशन जो मिलती है वो अपने को इस लेटीट्यूडनल वेरिएशन में मिलती है, ठीक है। तो ये पॉइंट आप थोड़ा सा और ध्यान में रखना है, इसको मैं ओशनोग्राफी में भी करवाऊंगा। चलिए बाकी का आगे अपन डिस्कस करते हैं। कुछ एक दो पॉइंट और रह गए कि आपको मैक्सिमम टेम्परेचर वेरिएशन कहाँ देखने को मिलेगा, मैक्सिमम टेम्परेचर वेरिएशन कहाँ पे मिलेगा। तो एक तो सीधा सा है कि outside of the tropics, tropics का मतलब समझ गए ना कि आप ना जैसे ये earth है, ये 0 डिग्री लेटीट्यूड है, ये 23 एंड हाफ डिग्री है, ये आपका 23 एंड हाफ डिग्री है, ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न है, ये अपना इक्वेटर है, ठीक है, ये 23 एंड हाफ डिग्री, 23 एंड ये 0 डिग्री। तो यहाँ पे आपको टेम्परेचर वेरिएशन है वो बहुत ज़्यादा नहीं मिलेगा, ठीक है, मोर और लेस है वो बहुत, अ, ठीक ठाक सा रहेगा। लेकिन यहाँ पे जब अपन देखेंगे ना तो टिल्ट होने की वजह से होगा क्या कि कभी-कभी <clears throat> 6 महीने लगातार यहाँ पे डे लाइट रहेगी और फिर नेक्स्ट जो 6 मंथ है वो कंप्लीट डार्कनेस रहेगा। तो एक बार तो टेम्परेचर बहुत कम हो जाएगा और एक एक बार टेम्परेचर है वो बहुत ज़्यादा बढ़ेगा। तो maximum variation will be seen on poles, not on the equator. That's the point I want to deliver you, ठीक है। तो इसको आप ध्यान में रखना। Thank you so much for watching this video lecture. All the very best for your examinations. कल है ईद, तो आपको ईद की मुबारकबाद आज, क्योंकि कल तो मैं कोई लेक्चर अपलोड करूंगा नहीं, मतलब लेक्चर तो अपलोड होगा बट वो आज ही रिकॉर्ड कर लूँगा मैं। सो खुशियाँ बांटो, प्यार बांटो और मज़े मारो।